Hello friends, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Foodeei पर। आज इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं बाजार जैसा स्वादिष्ट ब्रेड पकौड़ा। तो चलिए शुरू करते हैं। पकौड़ा और भजिया अक्सर बारिश के दिनों में बनाकर खाया जाता है। बता दें कि आप इस डिश को कभी भी बनाकर खा सकते हैं। बनाने में सरल और खाने में स्वादिष्ट ब्रेड और आलू के मिश्रण से तैयार इस पकौड़े को बच्चे से लेकर बड़े हर कोई खाना पसंद करते हैं। वैसे तो पकौड़े, समोसा या वड़ा पाव बाहर का ही खाने में बढ़िया लगता है, लेकिन बहुत से लोग इन डिशेस को घर पर भी बनाकर खाते हैं। ऐसे में आज हम आपको बाजार जैसी ब्रेड पकोड़ा घर पर बनाने के लिए कुछ टिप्स बताएंगे। बताए गए टिप्स की मदद से आप बाजार के जैसा स्वादिष्ट और टेस्टी पकौड़ा बना सकते हैं। पकौड़ा सबसे बढ़िया स्ट्रीट फूड में से एक है, जिसका नाम सुनते ही मुंह में पानी आने लगता है। क्रिस्पी स्वाद से भरपूर पकौड़े को सॉस या फिर चटनी के साथ परोस सकते हैं। ब्रेड पकौड़े में आप आलू के अलावा पनीर, चिकन, प्याज की फिलिंग भर सकते हैं। बहुत से लोगों की ये शिकायत रहती है कि जब वो घर पर ब्रेड पकोड़ा बनाते हैं तो उनके पकौड़े क्रिस्पी नहीं होते और अंदर तक अच्छे से नहीं सिकते हैं। इसलिए अब जब भी पकौड़ा बनाएं तो इन तीन टिप्स को फॉलो करें और फटाफट टेस्टी पकौड़े का मजा लें। जब कभी भी ब्रेड पकौड़ा बनाएं तो सफेद के बजाय ब्राउन ब्रेड का उपयोग करें। ब्राउन ब्रेड का उपयोग करने से पकौड़े हेल्दी और साथ ही साथ क्रिस्पी बनेंगे। ब्राउन ब्रेड को व्हाइट ब्रेड से ज्यादा हेल्दी माना गया है, इसलिए आप इस टिप्स को अपना सकते हैं। व्हाइट ब्रेड से ब्राउन ब्रेड ज्यादा हेल्दी होता है और स्वाद में भी थोड़ा अंतर होता है। ब्रेड को डुबोने के लिए जो बेसन का घोल बनाया है उसे अच्छे से फेंट कर सॉफ्ट करना और उसमें एक चुटकी इनो जरूर मिलाएं। इनो मिलाने से बैटर सॉफ्ट बनती है और अच्छे से क्रिस्पी पकौड़े बनते हैं। बेसन के घोल को अच्छे से फेंट लें ताकि उसमें किसी भी प्रकार का कोई लम्स और गुठली ना हो। मिश्रण या फिलिंग तैयार होने के बाद ब्रेड की स्लाइस में अच्छे से फैलाकर फिलिंग भरें। फिलिंग की मात्रा ना ज्यादा कम रखें और ना ही ज्यादा। एक्स्ट्रा मिश्रण भरने से ब्रेड के बाहर फिलिंग गिरने लगती है और तेल में ब्रेड के दो भाग में बटने की संभावना भी बढ़ जाती है। तो कैसी लगी आपको हमारी बताई हुई ये रेसिपी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही ऐसे ही और शानदार रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Foodeei. धन्यवाद।